हेए, वेलकाम बैक टो और चैनेल, इन टूदेज वीडियो आई विल टेल यू, हाउ डू स्वीच आप यूर डिवाइस, यानि के इस फोन में पावर आप कैसे करें, इस वीडियो में आपको पावर आप काने का दो तरीके बाता हूँगा, एक है मैनुवाली, दूसरा है पावर आप को फांस सेकेंद तग दावए राखने के बाद, रिस्टाट और पावर आप काने का ओप्षन आ जाते हैं, इहांसे हम इस दिवाइस को switching up या restart कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों, इवाइस को setup करते समाई, या कुछ गलत शेनिः करने के वएसे, जब आप पावर आ को प्रेज करते हो सब्सक्राइब गोगल एमाड एक्टिवेडियो जाता है। कि अगर आपके साथ आसा प्रप्रोब्लम हो रहा है थो आप दो तरीवे से इसे ठीक कर सकते है है । दोस्तो प्रावावावावड को पांस सेकंद दक दबाय राखने के बाद गोगल एसिस्टेंट एक्टिवेट हो जाते हैं अगर आप continue power button दापाई रखेंगे तब restart और power button का option चले आएगा फिर यह से आप अपना device को restart या power up कर सकते हैं दोस्तों अब मैं आपको Google Assistant आप काने का settings बात एता हूं तब सबसे पहले phone के settings में चले जाएए उसके बाद scroll करके नीचे नीचे आएंगे next additional settings पर tap करना है additional settings के last में एक option दिया गिया है Google Assistant with power button इस option को disable कर दीजिए फिर next time से जब हम power button दापाएंगे तो एक Google Assistant नहीं आएगा दोस्तों अब हम बात करते हैं automatic power off कैसे करे automatic power off करने के लिए इस additional settings के अंदर एक features देखने को मिलते हैं schedule power on off इस पर tap करना है दोस्तों इस settings के मतलों से आपका डिवाइस daily या weekly automatic power on off किया दा सकते हैं first auto power on option को enable कर दीजिए इसके बाद power on time set करना होते हैं यहाँ से आप everyday या haft में एक दो दिन चूस कर सकते हैं उसके बाद इसी तरीके से auto power off time set कर देना है फिर आपका device automatic सुबह 7 बैजे on हो जाएगा और आद 11 बैजे बंद हो जाएगा तो दोस्तों इसी तरीके से अब अपना phone को switch up कर सकते हैं उम्मिद करता हूँ कि ए वीडियो आपके लिए बहुत helpful था तो हमरे वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत सुक्रिया झाल